अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद नईम सफदर, फाइनेंशियल एडवाइज़र। सबसे पहले उन दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, लाइक किया और शेयर किया। और जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको हमारे आने वाली मुफीद और मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। हमारे चैनल का मकसद इल्म शेयर करना है। हम आपके साथ वो चीज़ें शेयर करना चाहते हैं जिनसे आप अपने पैसे और ज़िंदगी दोनों को बेहतर तरीके से मैनेज कर सकें। हम चाहते हैं कि आप पैसे को सही इस्तेमाल करते हुए वो लाइफ बनाएं जो आप चाहते हैं। चलिए चलते हैं आज के हमारे टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है Net worth. Net worth से मुराद साफ़ी मालियत है। अगर किसी फ़र्द की आप Net worth निकालना चाहते हैं तो किसी ख़ास पॉइंट पे उस फ़र्द के टोटल असासे उनको जमा किया जाता है और उसमें से जितनी उसकी Liabilities हैं, ज़िम्मेदारियां हैं जो उसने देनी है या उसने अदा करनी है, उनको माइनस किया जाता है। इसको आसान अल्फाज में ऐसे कह सकते हैं, अगर किसी फ़र्द के पास एक करोड़ का घर है और उसने पचास लाख का कर्ज़ लिया हुआ है तो उसकी Net worth जो है वो पचास लाख होगी। एक करोड़ में से पचास लाख आप माइनस कर दें तो पचास लाख बचेगा जो उसकी Net worth होगी। हमने Assets और Liabilities के ऊपर वीडियोस बनाई हुई हैं। अगर किसी को Assets और Liabilities का नहीं पता तो वो हमारी वीडियोस देख सकता, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि कौन से Assets हैं जिनको जमा किया जाता है और कौन सी Liabilities हैं जिनको मनफी किया जाता है। तो सबसे पहले जो Assets में आता है इनफरादी तौर पर वो घर आता है। अगर किसी के पास कोई घर है तो उसको एसेट को जमा करेंगे, उसकी जो करंट मार्केट value है, करंट पोजीशन है, उसको लेंगे। उसके बाद अगर किसी के पास कोई गाड़ी है तो उसकी जो current value है, जो आज के वक्त में उसकी कीमत है, उसको जमा करेंगे। तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है अगर किसी के पास Commodities हैं, मीन्स सोना है, चांदी है या इस तरह के और कोई कीमती पत्थर है जैसे, वो उसके पास है, किसी फ़र्द के पास है, तो उसकी जो current value है, करंट कीमत है, उसको लिख लें, जमा कर लें। उसके बाद अगर किसी ने किसी जगह पर कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है, उसने Bonds ख़रीदे हुए हैं, उसने Shares मार्केट में उसने शेयर मार्केट में पैसा लगाया हुआ है, या उसने म्यूचुअल फंड ख़रीदे हुए हैं, इस तरह की किसी भी इन्वेस्टमेंट में अगर पैसा लगाया हुआ है तो उस का जो current value है, उसका जो पैसा है, उसकी current value, उसकी आज के वक्त में जो कीमत है, उसको जमा कर लेंगे। इसके बाद अगर किसी के पास कैश है बैंक में, सेविंग अकाउंट में है या करंट अकाउंट में है, उसको भी जमा कर लेंगे। अब ये जितना भी मैंने बताया इन सब को जमा करें तो एक टोटल आएगा, एक नंबर आएगा, वो नंबर आप लिख लें। इसके बाद आप बात करते हैं Liabilities की। आपके ऊपर जो ज़िम्मेदारियां हैं, जो आपने किसी का पैसा देना है, उनको नोट डाउन करना शुरू करते हैं। उसमें सबसे पहले ये आता है कि अगर किसी ने घर के ऊपर लोन लिया हुआ, घर के ऊपर कर्ज़ लिया हुआ, इसके बाद अगर किसी ने गाड़ी किस्तों पर ली हुई है तो उसकी जो रिमेनिंग बाकी किस्तें देने वाली बाकी हैं उसको आप नोट डाउन कर लें। उसके बाद अगर किसी ने क्रेडिट कार्ड के ऊपर इंटरेस्ट पे कुछ चीज़ें ख़रीदी हुई हैं और उसका इंटरेस्ट पेमेंट अभी देनी बाकी है और उसकी कुछ किस्तें बाकी हैं, उसको आप नोट डाउन कर लें। इसके अलावा भी अगर उसने किसी तरह का भी कोई लोन लिया हुआ है, कर्ज़ लिया हुआ है, किसी से कैश लिया हुआ है, वो वापस करना है, आप उन सब को नोट डाउन कर लें, इकट्ठा कर लें। इस तरह आपके पास एक तरफ टोटल Assets जमा हो जाएंगे, एक नंबर आ जाएगा, और इसी तरह Liabilities भी सबको इकट्ठा कर लेंगे और एक नंबर आ जाएगा। अब Assets में से Liabilities, असासों में से जो जिम्मेदारियां उनको माइनस करेंगे तो आपके पास Net Worth आ जाएगी। अगर आपने कभी भी अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को चेक नहीं किया, आपने अपनी Net Worth को चेक नहीं किया, तो ज़रूर चेक करना चाहिए। जब आप इस कैलकुलेशन को करेंगे, अपने सारे असासों को जमा करके उनमें से सारी Liabilities निकालेंगे तो आपके पास एक नंबर आएगा। आप उस नंबर को अपने पास रख लें, वो आपकी Net Worth है करंट। उसके बाद आप एक साल के बाद दोबारा अपनी Net Worth को चेक करें और फिर उसको कंपेयर करें, उसको मुवाजना करें कि क्या आपकी Net Worth में कुछ इजाफ़ा हुआ है या उसमें कमी आई है। अगर इजाफ़ा हुआ है तो कितना हुआ है और अगर कमी आई है तो किस वजह से आई है। तो आप इस तरह कंपेयर करने से आपको अंदाज़ा होगा कि आप कितना इम्प्रूव किया है और कितना और कर सकते हैं। इससे एक चीज़ और निकलती है, वो ये है कि आप अपना टारगेट सेट कर सकते हैं कि मुझे एक साल के अंदर अपनी Net Worth में इतना इजाफ़ा करना है।
इसके लिए आप फिर देखेंगे कि वो कैसे इजाफ़ा करना है। अपने हालात के मुताबिक आप चीज़ों को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगी तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।